नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आप सबकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है NVS exam की? दोस्तों आप अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में अब ज़्यादा दिन का टाइम नहीं बचा है। जैसा कि आपको बताए हैं कि आपका एग्ज़ाम अक्टूबर में होने का चांस बहुत ही ज़्यादा है। ओके, तो इसलिए आप लोग अच्छे से मेहनत करना स्टार्ट कर दें। और यदि आप ऑफिशियल सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी टॉपिक को अच्छे से पढ़ लिए हैं तो आप रिवीजन करना स्टार्ट कर दें। यदि आपको इसमें सिलेक्शन लेनी है तो, यदि आपको जॉब लेनी है तो एक बेहतरीन स्कोर आपको करना पड़ेगा और बेहतरीन स्कोर करने के लिए आपको ज़बरदस्त मेहनत करना पड़ेगा। ओके दोस्तों, आपको इस चैनल पे यानी कि target officer पे आपको हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का बेहतरीन कंटेंट पहले दिए हैं और अब और ज़्यादा से ज़्यादा आपको कंटेंट देंगे जिससे आपको ये एग्जाम में अच्छा खासा हेल्प कर सके। ओके दोस्तों, आज ये कंप्यूटर का बारहवां वीडियो है। यदि आप लोग पहले वाला ग्यारह वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग ज़रूर देख लें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और यदि आपको पहले से पता होगा तो आपका रिवीजन हो जाएगा। ओके, इसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा, NVS computer 2024 करके प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप लोग कंप्यूटर का वीडियो देख सकते हैं। NVS Hindi 2024 करके हिंदी का वीडियो मिल जाएगा और NVS GK 2024 करके जीके का सभी वीडियो मिल जाएगा, तो आप लोग जरूर देख लें। और अभी कंटिन्यू वीडियो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको देंगे जो आपको इस NVS exam में अच्छा खासा हेल्प करे, आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हों। ओके तो दोस्तों चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हुए कंप्यूटर का ये बारहवां वीडियो स्टार्ट करते हैं। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, इस वीडियो में आज हम लोग इंपॉर्टेंट shortcut key के बारे में पढ़ेंगे। आप लोग जानते होंगे कि शॉर्टकट की से एक से दो क्वेश्चन आता ही आता है, तो चलिए हम लोग इंपॉर्टेंट जो शॉर्टकट की है उसको अच्छे से देख लेते हैं। और इसके अलावे भी आपको एक से दो वीडियो और देंगे, जो भी इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की होगा सब कुछ आपको करवा देंगे। ओके तो दोस्तों चलिए इस वीडियो का सभी क्वेश्चन हम लोग अच्छे से देख लेते हैं। यदि आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो दोस्तों चलिए हम लोग एक एक करके सभी क्वेश्चन अच्छा से देखते हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या है, हेल्प विंडो खोलने के लिए क्या शॉर्टकट की है? तो ये F1 है, जो फंक्शन की होता है। F1 से F12 तक जो फंक्शन की होता है उसी में जो F1 है उससे आप हेल्प विंडो खोल सकते हैं। ओके, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। आपसे ये पूछा जाए कि हेल्प विंडो खोलने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाएगा, तो F1 का। ओके चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। दो क्या कह रहा है दोस्तों, चयनित फाइल फोल्डर डॉक्यूमेंट्स का नाम बदलने के लिए, यानी कि आपसे पूछा जाए कि फाइल फोल्डर डॉक्यूमेंट को रीनेम करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे, तो F2 का, है ना। और आप लोग इस पे ध्यान दीजिएगा, चयनित यानी कि आपको पहले सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद आप F2 press करेंगे, उसके बाद उसका नाम चेंज कर सकते हैं, यानी कि रीनेम कर सकते हैं। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा, चयनित फाइल फोल्डर डॉक्यूमेंट का नाम बदलने के लिए यानी कि रीनेम करने के लिए shortcut key F2। Okay, function key जो होता है वही F2। Okay चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। तीन नंबर क्या है दोस्तों, फाइल या फोल्डर खोजना। आपको कोई फाइल या फोल्डर सर्च करना है तो आप F3 press करेंगे और उसके बाद फाइल या फोल्डर का नाम डालेंगे तो वो आपको मिल जाएगी। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा, फाइल या फोल्डर को सर्च करने के लिए F3। Okay चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार।
चौथा क्या है दोस्तों, सक्रिय विंडो को रिफ्रेश करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। रिफ्रेश करने के लिए, विंडो को रिफ्रेश करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो एफ फाइव फंक्शन की जो होता है, आप एफ फाइव प्रेस करेंगे तो विंडो जो है वो रिफ्रेश हो जाता है। इसलिए कंप्यूटर को ओपन करने के बाद आप रिफ्रेश अच्छा से कर देंगे तो कंप्यूटर जल्दी हैंग नहीं होता है। ओके, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे कि सक्रिय विंडो को रिफ्रेश करने के लिए एफ फाइव प्रेस करना पड़ेगा। ओके, चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। पाँच नंबर क्या है दोस्तों, स्पेलिंग या ग्रामर की जांच करने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा? तो एफ सेवन का प्रयोग किया जाएगा। ओके, आप स्पेलिंग या ग्रामर मिस्टेक चेक करना चाहते हैं तो एफ सेवन आप प्रेस करेंगे तो आप ये चेक कर सकते हैं। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः। छठा नंबर क्या है दोस्तों, वर्तमान कार्य या विंडो से बाहर आने के लिए आप क्या शॉर्टकट की दबाएंगे? तो स्केप की जो होता है, आप लोग देखे होंगे ऊपर लेफ्ट में जो होता है एक की होता है, उसका नाम है स्केप की। ओके, तो आप जिस भी विंडो पे या फिर आप जो भी काम कर रहे होंगे उससे आप बाहर आ जाएंगे। ओके, तो स्केप की को अच्छा से ध्यान में रखेंगे, वर्तमान कार्य या विंडो से बाहर आने के लिए स्केप की। ओके, चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात। सेव एज डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा? तो एफ ट्वेल्व। आप एफ ट्वेल्व को प्रेस करेंगे तो सेव एज डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा और उसके बाद आप जिस नाम से सेव करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे सेव एज डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए एफ ट्वेल्व। ओके, चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। आठ नंबर क्या है दोस्तों, सक्रिय विंडो या लाइन के प्रारंभ में पहुंचने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? तो होम की का प्रयोग करेंगे। आप लोग देखते होंगे कि होम की, इंड की, डिलीट की, सभी की होता है। आप लोग गौर से देखेंगे तो ये सब की एक साथ होता है। ओके, तो, तो आपको यदि लाइन के स्टार्टिंग में जाना है तो आप होम की प्रेस कर देंगे तो आप लाइन के स्टार्टिंग में आ जाएंगे। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे और ये सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। ओके, चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। आठवां नंबर क्या था दोस्तों, लाइन के प्रारंभ में जाने के लिए स्टार्टिंग में, और लाइन के अंत में जाने के लिए क्या, इंड की, है ना। आप अभी जिस विंडो पे हैं, आप अभी जिस पेज पे हैं, उसके लाइन के स्टार्टिंग में जाने के लिए होम की और लाइन के अंत में आने के लिए इंड की। ओके, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस। ये क्या है दोस्तों, ये थोड़ा अलग है। डॉक्यूमेंट्स के अंत में पहुंचने के लिए मान लीजिए कि आप अभी पचास पेज के डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं और आप अभी बीसवां पेज पे काम कर रहे हैं ना, तो आप चाहते हैं कि डायरेक्ट पचासवां पेज पे पहुंचने के लिए तो कंट्रोल प्लस इंड की आपको दबाना पड़ेगा, उसके बाद आप पचासवां पेज के अंत में पहुंच जाएंगे। समझ में आ गया? सीधा आप इंड की दबाएंगे तो आप जिस पेज पे काम कर रहे होंगे उसी के अंत में आएंगे। ओके, और कंट्रोल प्लस इंड दबाएंगे तो उस डॉक्यूमेंट में जितना भी पेज होगा उस पेज के आप अंत में आ जाएंगे। ओके, तो आप इस बात को अच्छा से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। डॉक्यूमेंट्स के प्रारंभ में पहुंचने के लिए कंट्रोल प्लस होम, है ना। मान लीजिए जैसे कि आपको पिछला वाला बताए हैं, मान लीजिए कि आप पचासवां पेज पर हैं और उस डॉक्यूमेंट में पचास पेज ही है और आप चाहते हैं कि फर्स्ट पेज के सबसे ऊपर में आ जाएं तो आपको कंट्रोल प्लस होम दबाना पड़ेगा, आप सबसे स्टार्टिंग में पहुंच जाएंगे। ओके, तो आप इस बात को अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। बारह नंबर क्या है दोस्तों, प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए कंट्रोल प्लस एफ टू, आपको पहले भी बताए हैं। आपको किसी पेज का प्रिंट प्रीव्यू देखना है तो आप कंट्रोल प्लस एफ टू दबाएंगे फंक्शन की, तो आपको डायरेक्ट प्रिंट प्रीव्यू दिखा देगा कि प्रिंट कैसा होगा वो पेज। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, कंट्रोल प्लस एफ टू, है ना। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन नंबर क्या है दोस्तों, रिसाइकिल बिन में भेजे बिना डिलीट करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की है, शिफ्ट प्लस डिलीट। दोस्तों आप लोग एक बात को अच्छा से ध्यान में रखेंगे, आपको पहले से भी पता होगा, यदि नहीं पता होगा तो समझ लीजिए, जो फाइल या डॉक्यूमेंट हम डिलीट करते हैं वो रिसाइकिल बिन में चली जाती है ना, यानी कि वो बिल्कुल डिलीट नहीं होता है, वो सिस्टम में बना रहता है। आप चाहें तो उसको फिर से अपने सिस्टम में ला सकते हैं। ओके, लेकिन आप चाहते हैं कि रिसाइकिल बिन में ना जाए, एकदम हमेशा के लिए डिलीट हो जाए, तो आपको दबाना पड़ेगा क्या, शिफ्ट प्लस डिलीट, है ना। आप मान लीजिए किसी फाइल फोल्डर या कुछ भी चीज़ को सिर्फ डिलीट की दबाते हैं तो वो रिसाइकिल बिन में चली जाएगी। आप चाहते हैं हमेशा के लिए ख़त्म कर दें तो शिफ्ट प्लस डिलीट की दबा दें, रिसाइकिल बिन में भेजे बिना डिलीट हो जाएगा। ओके, समझ में आ गया, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। ये एम एस ऑफिस से संबंधित कुछ है आपका शॉर्टकट की। चयनित वस्तु को कट करने के लिए कंट्रोल प्लस एक्स, आप लोग जानते ही। चयनित वस्तु को कट करने के लिए, यानी कि आप फाइल फोल्डर डॉक्यूमेंट को कट करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस एक्स की आपको दबाना पड़ेगा। उसके बाद कॉपी करने के लिए कंट्रोल प्लस सी दबाना पड़ेगा। उसके बाद आप कट या कॉपी की गई वस्तु को पेस्ट करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस भी दबाना पड़ेगा, है ना। ये सब आसान आसान की शॉर्टकट है, लेकिन इसका यूज रेगुलर होता है और एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। और क्या है दोस्तों, रिडू करने के लिए, यानी कि समाप्त किए गए कार्य को फिर से करने के लिए आप क्या दबाएंगे, कंट्रोल प्लस वाई, यानी कि वो रिडू हो जाएगा, जो समाप्त हो चुका है वो फिर से हो जाएगा, यानी कि कंट्रोल प्लस वाई यानी कि रिडू, है ना। तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। और अंडू करने के लिए, अंडू करने के लिए कंट्रोल प्लस जेड, आप इसको भी अच्छा से रखेंगे याद। किए गए कार्य को पहले जैसा करने के लिए कंट्रोल प्लस जेड, है ना। तो आप लोग दोनों बात को अच्छा से ध्यान में रखेंगे, आपको पहले भी अच्छा से बता चुके हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस नंबर क्या है दोस्तों, खुले डॉक्यूमेंट में सबको चयनित करने के लिए, यानी कि ऑल टू ऑल को आप सेलेक्ट करने के लिए क्या शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे, control plus A. Control plus A का अर्थ होता है सेलेक्ट ऑल। ओके, हाँ, तो आप लोग इस बात को अच्छा से ध्यान में रखेंगे। आप जिस डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं ऑल टू ऑल डॉक्यूमेंट को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस ए दबा दें, all to all document select हो जाएगा। इसका मतलब होता है सेलेक्ट ऑल। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस। बीस नंबर क्या है दोस्तों, नया डॉक्यूमेंट खोलने के लिए आप कौन सा शॉर्टकट की प्रयोग करेंगे, तो कंट्रोल प्लस एन। ओके, हाँ, आप जिस डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि नया डॉक्यूमेंट ओपन करें जिस पे आप काम करेंगे, कंट्रोल प्लस एन आप प्रेस करेंगे तो नया डॉक्यूमेंट खुल जाएगा। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस।
इक्कीस नंबर क्या है दोस्तों, पुराना डॉक्यूमेंट खोलने के लिए कंट्रोल प्लस ओ, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। नया डॉक्यूमेंट कहेगा तो कंट्रोल प्लस एन और पुराना डॉक्यूमेंट कहेगा तो कंट्रोल प्लस ओ। इसका अर्थ हुआ कि जो पहले से कंप्यूटर में सेव है, यानी कि आप पहले से काम कर चुके हैं, उसको आप चाहते हैं ओपन करना, खोलना, तो कंट्रोल प्लस ओ। ओके, हाँ, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए एक तो आसान उपाय है कि एग्जिट का जो रहता है, कट वाला जो रहता है निशान, उसको आप क्लिक कर दें तो फिर डॉक्यूमेंट से आप निकल जाएंगे, बंद हो जाएगा। लेकिन इसका शॉर्टकट जो की है वो कंट्रोल प्लस डब्लू है, तो आप इसको आप अच्छा से ध्यान में रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डॉक्यूमेंट से एग्जिट होने के लिए आपको कंट्रोल प्लस डब्लू प्रेस करना पड़ेगा। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, ट्वेंटी थ्री क्या है दोस्तों, टेक्स्ट को खोजने के लिए आप कुछ फाइंड करना चाहते हैं, आप कुछ खोजना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस एफ प्रेस करेंगे तो आप खोज सकते हैं जो भी आपको खोजना है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस नंबर क्या है दोस्तों, टेक्स्ट को रिप्लेस करने के लिए आप चाहते हैं कोई शब्द को किसी और से रिप्लेस कर दें तो आप कंट्रोल प्लस एच प्रेस करेंगे, रिप्लेस वाला डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। आपको जिसको रिप्लेस करना है आप उसमें भर देंगे, all to all word replace हो जाएगा। ओके, तो आप अच्छा से ध्यान में रखेंगे। एग्जाम में पूछा जाता है कि टेक्स्ट को रिप्लेस करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो कंट्रोल प्लस एच का प्रयोग किया जाता है। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस। पच्चीस नंबर क्या है दोस्तों, विशेष पेज नंबर पर जाने के लिए, यानी कि आप चाहते हैं आप जिस डॉक्यूमेंट में काम कर रहे हैं आप किसी खास पेज नंबर पर जाना चाहते हैं। मान लीजिए कि आपके डॉक्यूमेंट में हज़ार पेज है, है ना, आप चाहते हैं कि चार सौ एकवां पेज पर जाने के लिए, तो आप कंट्रोल प्लस जी दबाएंगे, उसमें चार सौ एक नंबर लिखेंगे पेज, आप उस पेज पे चले जाएंगे। समझ में आ गया, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस। छब्बीस नंबर क्या है दोस्तों, प्रिंट डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, control plus P. Control plus P मतलब प्रिंट होता है ना, आपको यदि प्रिंट करना है तो कंट्रोल प्लस पी आप दबाएंगे तो प्रिंट डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। ओके, चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। सत्ताईस नंबर क्या है दोस्तों, पैराग्राफ को क्या करने के लिए आप चाहते हैं पैराग्राफ को लेफ्ट करने के लिए तो कंट्रोल प्लस एल यानी कि इस तरफ रहेगा। आप चाहते हैं पैराग्राफ को राइट करने के लिए तो कंट्रोल प्लस आर यानी कि आपका जो पैराग्राफ रहेगा वो इस तरफ रहेगा, राइट साइड में रहेगा। ओके, आप चाहते हैं कि सेंटर में रहे तो कंट्रोल प्लस ई, इसको आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, कंट्रोल प्लस ई से सेंटर अलाइन होता है। ओके, आप चाहते हैं कि आपका जो भी पैराग्राफ है वो सेंटर में रहे तो कंट्रोल प्लस आप कर देंगे ई। समझ में आ गया। उसके बाद आप चाहते हैं जस्टिफाई करना, यानी कि आप देखते होंगे कि एक लाइन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, एक लाइन यहाँ तक आ रहा है, एक लाइन यहाँ तक जा रहा है। आप चाहते हैं कि ये ऑल टू ऑल जो लाइन है वो जस्टिफाई हो जाए यानी कि इक्वल में आ जाए, तो आप सबसे पहले पेज को या फिर डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जे दबाएंगे, जस्टिफाई हो जाएगा। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, ये सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ओके, चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर क्या है दोस्तों, फॉन्ट विंडो, फॉन्ट होगा, फॉन्ट नहीं होगा। फॉन्ट विंडो ओपन करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, कंट्रोल प्लस डी का प्रयोग किया जाता है। आप चाहते हैं कि फॉन्ट विंडो ओपन हो तो कंट्रोल प्लस डी प्रेस करेंगे। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस।
उनतीस नंबर क्या है दोस्तों, एक पेज आगे जाने के लिए किसका प्रयोग करेंगे शॉर्टकट की का, तो पेज अप का, है ना। पेज अप जो की होता है उसको आप प्रेस करेंगे तो आप एक पेज आगे चले जाएंगे, आप जिस भी डॉक्यूमेंट पे काम कर रहे होंगे। समझ में आ गया। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। और उसी तरह एक पेज आप पीछे आना चाहते हैं तो पेज डाउन। ओके, आप लोग इस बात को अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस। इकतीस नंबर क्या है दोस्तों, डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस एस, एकदम फेमस ये है, है ना। चलिए दोस्तों देखते हैं बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर क्या है दोस्तों, टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए कंट्रोल प्लस बी। आप चाहते हैं कि आपका टेक्स्ट बोल्ड रहे, यानी कि जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा सब, ये सब बोल्ड है, तो इसमें कंट्रोल प्लस बी किया गया है, यानी कि इसको बोल्ड किया गया है। आप चाहते हैं टेक्स्ट को बोल्ड करना तो कंट्रोल प्लस बी, आप चाहते हैं इटैलिक करना तो कंट्रोल प्लस आई, आप चाहते हैं अंडरलाइन करना तो कंट्रोल प्लस यू, है ना। तो आप लोग इस शॉर्टकट को अच्छा से ध्यान में रखेंगे, ये सब ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों अगला देखते हैं। और अब क्या है दोस्तों, एम एस एक्सेल से कुछ स्पेशल पॉइंट दिए हैं, इसको आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। ये क्या है दोस्तों, एक्सेल में किसी फार्मूला का प्रारंभ होता है, किससे होता है, तो इक्वल टू से होता है। जब तक आप बराबर का साइन नहीं देंगे सेल में तब तक आपका फार्मूला एक्टिव नहीं होगा, तब तक कोई फार्मूला आप लगा ही नहीं सकते। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, ये एग्जाम में पूछा जाता है। ओके, किसी भी फार्मूला का स्टार्टिंग इक्वल टू से होता है एक्सेल में। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस। आप कंट्रोल प्लस होम की दबाएंगे एक्सेल में तो ए वन सेल जो सबसे स्टार्टिंग में होता है सेल, उसमें आप जा सकते हैं, वो कंट्रोल प्लस होम की दबाने के बाद, है ना। यानी कि वर्क सीट के आरंभ में जो भी आप काम करते हैं एक्सेल में, वो जो सीट होता है उसको वर्क सीट कहा जाता है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। और उसके बाद अंतिम सेल में जाना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस इंड की आपको दबाना पड़ेगा, तो आप अंतिम सेल में पहुंच जाएंगे। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। टैब की, टैब की से क्या होता है दोस्तों, वर्तमान सेल से एक सेल दाएं की ओर आप जाते हैं, यानी कि आप मान लीजिए कि ये सेल है, आप अभी इस सेल में हैं, टैब दबाएंगे तो इस सेल में आ जाएंगे, एक टैब और दबाएंगे तो इस सेल में आ जाएंगे, है ना, यानी कि दाएं और आप जाते हैं। लेकिन आपको बाईं ओर आना है तो शिफ्ट प्लस टैब की, है ना, आप शिफ्ट प्लस टैब की दबाएंगे तो वर्तमान सेल से एक सेल बाएं आप आ जाएंगे। यानी कि मान लीजिए कि ये सेल है, आप अभी कहाँ हैं, यहाँ पे हैं, इस सेल में हैं, आप शिफ्ट प्लस टैब की दबाएंगे तो इस सेल में आ जाएंगे, एक सेल बाएं आप आ जाएंगे, है ना। आप सिर्फ ओनली टैब की दबाएंगे तो आप इसमें आ जाएंगे। समझ में आ गया? तो आप लोग इस बात को अच्छा से ध्यान में रखेंगे। इस तरह से भी पूछा जाता है, बाएं दाएं। ओके, तो आपको ये सभी बात को अच्छा से ध्यान में रखना पड़ेगा, एग्जाम में दिमाग को खोल के रखना पड़ेगा। ओके, चलिए दोस्तों अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस नंबर क्या है दोस्तों, वर्तमान सेल के पूरे कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की होगा, तो ये कंट्रोल प्लस स्पेस बार, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ओके, आप control plus space bar press करेंगे तो पूरे कॉलम को वो सेलेक्ट कर लेगा। मान लीजिए कि ये सेल है, आपका कर्सर यहाँ पे है, इस सेल में है, है ना, तो आप कंट्रोल प्लस स्पेस बार दबाएंगे तो ये पूरा का पूरा कॉलम जो होगा वो ऑल टू ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया? तो आप इस बात को अच्छा से ध्यान में रखेंगे, है ना। इस तरह जो होता है ये कॉलम होता है और ये जो होता है ये रो होता है। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। पूरे कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस स्पेस बार अच्छा से ध्यान में रखेंगे। ओके, चलिए दोस्तों उनचालीस नंबर क्या है, पूरे रो को सेलेक्ट करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की है, तो शिफ्ट प्लस स्पेस बार आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए control plus space bar, column से सी, कंट्रोल से सी, आप ऐसे याद रखेंगे। और रो को सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट प्लस स्पेस बार। समझ में आ गया? दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप अच्छा से ध्यान में रखेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं चालीस नंबर। चालीस नंबर क्या है दोस्तों, ईमेल में प्रयुक्त सीसी का फुल फॉर्म होता है, क्या होता है? कार्बन कॉपी। आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप लोग ईमेल का प्रयोग करते होंगे तो सबसे स्टार्टिंग में रहता है टू, यानी कि आप किसको भेजना चाहते हैं, जो भी डॉक्यूमेंट है आप भेजना चाहते हैं तो उसको रखते हैं टू में, है ना। आप चाहते हैं कि इस डॉक्यूमेंट का प्रति यानी कि कॉपी जो है कुछ और व्यक्ति के इन्फॉर्मेशन के लिए जाए तो उसको आप रखते हैं सीसी में, उसी को कहा जाता है कार्बन कॉपी। एक ऑप्शन और होता है, वो कौन होता है, बीसीसी। बीसीसी का क्या होता है देख लें आप लोग। बीसीसी का अर्थ होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। दोनों का दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। सीसी मतलब कार्बन कॉपी, बीसीसी मतलब ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। आप मान लीजिए कि किसी को बीसीसी में रख दिए, आप जिसको बीसीसी में रखेंगे वो कोई और इन्फॉर्मेशन को नहीं देख सकता है। जैसे कि आप किसको किसको भेजे हैं वो डॉक्यूमेंट, वो ये बीसीसी वाला नहीं देख सकता है। ये सिर्फ डॉक्यूमेंट देख सकता है कि उसके पास जो डॉक्यूमेंट आया है उसको वो देखेगा, ये वो नहीं देख सकता है कि ये डॉक्यूमेंट किस किस के पास गया है, ये बीसीसी वाला नहीं देख पाता है। आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे, इसलिए इसको ब्लाइंड कार्बन कॉपी कहा जाता है, अंधा एक तरह से, है ना। बीसीसी में आप जिसको भी मेल करेंगे वो सिर्फ डॉक्यूमेंट को देख सकता है, वो सीसी वाले और टू वाले को नहीं देख सकता है। जिसको आप टू में और सीसी में रखे होंगे उसको वो नहीं देख पाएगा। ओके, आप लोग अच्छा से ध्यान में रखेंगे। तो दोस्तों ये टोटल इकतालीस क्वेश्चन था, नंबर के हिसाब से इकतालीस था। देखेंगे आप तो पचास से ऊपर इसमें क्वेश्चन है, तो आप लोग अच्छा से रिपीट करके देख लें। All to all question important है। यदि आपको पहले से आता होगा तो एक बार आपका रिवीजन हो गया होगा, यदि आपको नहीं आता होगा तो आप रिपीट करके देख लें। इसी तरह के शॉर्टकट की एग्जाम में पूछे जाते हैं। जितना भी हिंदी का वीडियो है, कंप्यूटर का वीडियो है, जीके जीएस का वीडियो है, आप लोग देख लें, आपको एग्जाम में अच्छा खासा हेल्प करेगा। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।